लोग तांत्रिक रूप से चुनी गई सरकारों को शामिल किये बिना, आप समाधान नहीं ढून पाएंगे। हम खुद करने की इच्छा नहीं रखते और हम चाहते हैं कि सरकार इसका बस एक जादुवी छड़ी से समाधान करते, नहीं। सद्गुरू, फिलहाल परियावरन का एक मुद्दा ध्यान आकर्शित कर रहा है, चाहे उसकी वज़ा अच्छी हो या बुरी, संयुक्त राश्टर का ये पूरा मुद्दा जो एक सोला साल की लड़की के बारे में है, जिसने अपनी बात रखने की कोशिश की थी, इस मामले क की दो पक्ष है, और हर कोई अपना पक्ष रखना चाहता है, क्या आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे? देखे, मैं किसी की बात को स्वीकार या अस्वीकार करने की कोशिश नहीं कर रहा, पर मैं निजी तोर पर लोगों पर दोश डालने में विश्वास नहीं रखता, क्यूंकि इस से समाधान नहीं निकलेगा, ये मैंने बहुत पहले सीखा था, जब मैं सोला साल का था, तब म अन्याय पर मैं हर चीज पर क्रोधित था, लेकिन फिर मैंने एक मुकाम पर आकर ये समझा, कि आप दुनिया में कहीं ज्यादा नतीजे पैदा कर सकते हैं, अगर आप में स्विक्रती और सरहाना की भावना हो, बजाए इसके कि आप बस भयंकर बुराई करते रहें, ये मैं मैं बहुत पहले समझ चुका हूँ और मेरी समझ नहीं बदलेगी, क्यूंकि मैं ये देख चुका हूँ, मैं आपने भीतर ये देख चुका हूँ, कि इससे मुझे और मेरे आसपास हर किसी को क्या नुकसान पहुँचा हर समय किसी चीज को लेकर क्रोधित होने से, तो मुझ लेकिन जो भी उसका पालन पोशन कर रहे हैं, उन्हें उसे क्रोध की दिशा में नहीं ले जाना चाहिए, पर ये बहुत ज़रूरी है कि हम साथ मिलकर एक समधान खोजें, क्यूंकि अगर हम समधान चाहते हैं, तो लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकारों को शामिल किये बेना, आप समधान नहीं ढून पाएंगे, आप खुद को कुरोध में जला सकते हैं, कोई समधान नहीं निकलेगा, और इन विश्वस्थर के मंचों का काम भी यही है, लेकिन कहा जाता है कि बातें बहुत जादा होती है, और जमीनी काम बहुत कम, देखिए, ये सच है, ब अगर हम आपको बात न करने दें, चाहे आपको अच्छा भोजन मिले, पर बोलने न दिया जाए, तो आप कहेंगे कि बोलने की आजादी नहीं है और बड़ा हंगामा करेंगे, तो स्वभाविक रूप से बातें ज्यादा होंगे और काम-काम, मतलब क्या कोई काम नहीं हु नहीं, भारत ने बहुत बड़े कदम उठाएं, स्थाई उर्जा की देशा में, और ऐसी चीजों में, भारत जैसे देश के लिए ये बहुत बड़े कदम है, क्या हर देश वो कर रहा है जो उसे करना चाहिए, शायद नहीं, वो नहीं कर रहे हैं, ये मैं जानता हूँ, ले तो क्या वो जाएंगे? नहीं, फिर आप कैसे कह सकते हैं, प्रदूशन, प्रदूशन, आपको कुछ करना भी चाहिए है न? मैं ये नहीं कह रहा है कि सभी को पैदल चलना चाहिए, मैं कह रहा हूँ कि हमारे हिसाब से सरकार को जो भी काम करने चाहिए, उनके नतीजे स्व इस सरकार को अंतराश्य मंचों पर इस तरह का समर्थन मिल रहा है, जैसा पहले कभी नहीं देखा गया तो क्या आप उन्हें कोई सला देना चाहेंगे? ताकि वो दुन्या को बता सके कि भारत बड़े कदम उठा रहा है मुझे लगता है कि उन्होंने जल सपताह में काफी द्रिरता से अपनी बात रखी है अभी अभी जल शक्ती मंत्री यहां थे, स्टॉक होम में वाटर वीक में थे उन्होंने इस पश्ट रूप से बताया कि वो क्या कर रहे हैं, तो वो काम कर रहे हैं पर क्या आपको लगता है कि आबादी का जो दबाव इस जमीन पर और इस सरकार पर है, वो छोटा दबाव है हम जिस हिसाब से बढ़ रहे हैं, तो फिलहाल अगर जल शक्ती मंत्राले यह कहें, मान लीजे, ये कहना उनका काम नहीं है मान लीजे, वो कहें, इतना ही पानी है, तो साल 2030 तक आपकी आबादी इतनी होनी चाहिए तो अगले पांच साल तक अपनी इच्छा से बच्चे पैदा मत कीजिए, क्या आप ऐसा करेंगे, तो कैसे होगा समस्या आप खुद हैं और आप चाहते हैं कि समाधान कोई और ढूंडे, तो कैसे होगा पूरी दुनिया में एक ही समस्या है, खास करके भारत में हमें लगता है कई समस्याएं है, नहीं, कई समस्याएं नहीं है, सिर्फ एक समस्या है, आबादी ठीक है? अगर आप सचेत रूप से उसे सीमित नहीं करते तो प्रकृती इसे बहुत बेरहमी से आपके साथ करेगी आप ऐसा होने का इंतजार कर रहे हैं